Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
इस वीडियो में फ्रेंड्स हमारे पास वीवो का Y200 है। इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाली है इसी फोन की top 65 plus tips and trick और कुछ हिडन फीचर। जैसे कि आप इस फोन की स्क्रीन लॉक होती है, इसको फोन को सेक करेंगे तो फोन की फ्लैश लाइट ऑन करा पाएंगे। इसके अलावा फोन स्क्रीन ऑफ होता है और स्क्रीन ऑफ पर आप डबल टैप करते हैं स्क्रीन पर स्क्रीन ऑन हो जाती है। डबल टैप करके स्क्रीन को लॉक कर सकते हैं। फोन को जैसे आप पिकअप करेंगे फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। तो ये सब फीचर आपको हिडन देखने को मिलते हैं, जिनको ऑन करने के बाद ये सब आप इस तरह से यूज कर पाओगे, जिनके बारे में आज आपको पता चलेगा इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो में कुछ छोटे छोटे स्टेप हैं जिन्हें फॉलो कीजिए और इस फोन के टिप्स एंड ट्रिक को जान लीजिए। तो चलिए वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। इस फोन में दो ऐप्स को कभी भी आपको एक साथ यूज करना हो तो बहुत आसानी से कर सकते हो, क्योंकि इस फोन में आपको मिल जाता है स्प्लिट स्क्रीन का सपोर्ट। तो पहले किसी भी एक ऐप्स को ओपन कीजिए, थ्री फिंगर से आपको इस तरह से क्लिक कर देना है, तो आप देखोगे आपका स्प्लिट स्क्रीन ऑन हो जाएगा। बैकग्राउंड में आप किस ऐप्स का दूसरे का यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप कुछ इस तरह से दूसरे ऐप्स को यूज कर सकते हैं। ऊपर वाले को कभी भी आपको नीचे करना तो आप वो भी कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद तो आप देखोगे ये स्विच भी हो जाता है। अगर एक ऐप्स को आप ज़्यादा एरिया में यूज करना चाहें तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप किसी एक ऐप्स को ज़्यादा एरिया में भी ला सकते हैं। तो काफी अच्छा फीचर है स्प्लिट स्क्रीन का, जो कि आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। इस फोन में आपको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को मिल जाता है। इसको ऑन करने के लिए फोन की डायलर को ओपन कीजिए, यहाँ थ्री डॉट पर जाने के बाद कॉल सेटिंग पर क्लिक करना होगा। कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को मिलेगा, यहाँ पर क्लिक कीजिए, आपको दो फीचर मिल जाते हैं। एक तो सभी नंबर की ऑटो कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करने के बाद एक यहाँ पे आप चाहें तो कुछ नंबरों को सेलेक्ट कर सकते हैं जिनकी कॉल रिकॉर्ड होती रहेगी। तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिए, कस्टम पर जाइए, यहाँ पर आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है, कॉन्टैक्ट पर क्लिक कीजिए। तो एक एक करके उन नंबर को सेलेक्ट कर सकते हैं जिसकी आपको कॉल रिकॉर्ड करना हो, या फिर आप चाहें तो ऐड भी कर सकते हैं कोई भी नंबर। तो यहाँ क्लिक करने के बाद आप कुछ नंबर इस तरह से भी ऐड कर पाएंगे। तो ये फीचर भी काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। कभी भी आप दो चार नंबर की करना चाहें कॉल रिकॉर्ड तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर पाएंगे। ऑटो का भी सपोर्ट मिल जाता है वो विदाउट अनाउंसमेंट के। इस फोन में आपको स्क्रीनशॉट के काफी डिफरेंट फीचर देखने को मिल जाते हैं। इस फोन में सात डिफरेंट तरीके से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो पहला तो रहेगा आपका फोन का down button and power button, दोनों को एक साथ प्रेस करने पर स्क्रीनशॉट आ जाएगा। अगर आपको चाहिए लॉन्ग स्क्रीनशॉट तो इसके लिए चले जाइए लॉन्ग स्क्रीनशॉट एरिया में। नॉर्मली स्क्रीनशॉट को क्लिक करने के बाद लॉन्ग स्क्रीनशॉट पर क्लिक करना रहेगा, तो ये ऑटोमेटिकली स्क्रॉल होना शुरू हो जाएगा। आपको जितना लॉन्ग करना है आप इस तरह से स्क्रॉल कराकर भी लॉन्ग कर सकते हैं। सेव पर क्लिक करेंगे, लॉन्ग स्क्रीनशॉट सेव हो जाएगा। इस फोन के अंदर आप क्रॉप स्क्रीनशॉट भी बना सकते हो, जिस एरिया का स्क्रीनशॉट लेना हो तो वो भी आप बना पाओगे। जिसके लिए कंट्रोल सेंटर को ओपन कीजिए, एस कैप्चर पर क्लिक कर दीजिए। अब इसके लिए आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए, जिस एरिया का स्क्रीनशॉट चाहिए आपको वो कुछ इस तरह से आप सेलेक्ट कर पाएंगे। इसके अलावा इस फोन में फनी स्क्रीनशॉट के काफी डिफरेंट फीचर मिलेंगे, जिनको आपको यूज करना है तो कंट्रोल पैनल को ओपन करने के बाद एस कैप्चर पर क्लिक करना है, फनी स्क्रीनशॉट पर फिर क्लिक कीजिए। अब आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है तो आप जैसे कि इमोजी को आप सेलेक्ट कर सकते हैं स्क्रीन पर, ये स्क्रीनशॉट आपका कुछ इस तरह से आपको शो हो जाएगा। तो यहाँ पे इस तरह का स्क्रीनशॉट सेव हो जाता है। कुछ और भी फीचर आपको यहीं पर देखने को मिल जाएंगे। तो फनी स्क्रीनशॉट पर क्लिक करने के बाद लेसो स्क्रीनशॉट पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप फिंगर से एरिया को सेलेक्ट कर सकते हैं स्क्रीनशॉट के लिए। तो ये स्क्रीनशॉट कुछ इस तरह से आपका सेव हो जाएगा। आप स्क्रीन पर लिखकर स्क्रीनशॉट भी बना सकते हैं, जिसके लिए आपको सिंपल फनी स्क्रीनशॉट पर ही जाना होगा। यहाँ पर जाने के बाद एस यहाँ पे आपको मिल जाएगा डूडल स्क्रीनशॉट। यहाँ पर क्लिक कीजिए। अब आपको स्क्रीन पर जो कुछ भी लिखना हो वो आप इस तरह से लिख कर सेव कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देखोगे ये स्क्रीनशॉट कुछ इस तरह से भी मिल जाता है। इस फोन में थ्री फिंगर से डाउन करेंगे तब भी आप स्क्रीनशॉट ले पाएंगे। तो ये काफी डिफरेंट फीचर स्क्रीनशॉट के आपको इस फोन में मिल जाते हैं। इस फोन में आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, तो जो उसका एनिमेशन रहता है आप उसको चेंज कर सकते हो। एंड यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में जो आपको एनिमेशन शो होता है आप उसको भी बदल सकते हो। एंड यहाँ पे आपको बहुत सारे डायनेमिक इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं जिनको आप चेंज करके रख सकते हो। तो उनको चेंज करने के लिए चले जाइए फोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर ही देखने को मिल जाता है डायनेमिक इफेक्ट्स, इस पर क्लिक करना है। पहला फीचर रहेगा, इसको आपको यहाँ से ऑन कर लेना है। अब वेदर वगैरह पर आपको कोई भी इफेक्ट वगैरह ऐड कराना हो तो ये फीचर आपको ऑन करना होगा, तो ये आप ऑन करा सकते हो। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में अगर कोई भी अपना जो इफेक्ट एज लाइट होता है उसको ऑन कराना है तो यहाँ से आप उसको भी ऑन करा सकते हो। तो जैसे कि एज लाइट आपका कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलेगा, डिफरेंट फीचर मिल जाते हैं। तो आपको डिफरेंट डिफरेंट आपको जो एज लाइट होती है उसको ऑन करा सकते हैं, डिफरेंट आपको कलर मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे कुछ टेम्परेचर वगैरह आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, बिट उसकी सेट कर सकते हैं कितनी ज़्यादा वो आपको शो होना चाहिए, ये सब आप कस्टमाइजेशन यहाँ पे कर पाएंगे। ये आपके ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में रहता है, इनकमिंग आने पर भी आपकी ये चलेगी। इसका तो कोई नोटिफिकेशन आता है तब भी आप इसको ऑन करा सकते हैं। किस ऐप से आपको ये ऑन होना चाहिए वो भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर हो जाता है, जैसे कि आपको किसी ऐप की नोटिफिकेशन चाहिए तभी आपको ये ऑन हो तो आप उसको भी सेट कर पाओगे। एंड एज लाइट यहाँ पे मैंने आपको बताई दिया, यहाँ से आप बदल पाओगे अगर आपको बदलना हो। कलर भी आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे आपको जो भी कलर चाहिए तो यहाँ पे आपको डिफरेंट कलर भी मिल जाते हैं। तो जो भी आपको चाहिए, अब अगर एक ही कलर शो कराना चाहते हो तो एक को सेलेक्ट कर सकते हैं कुछ इस तरह से, तो सिंपल एक कलर आपका शो हो जाएगा यहाँ पर। तो अब देखोगे केवल रेड आपको यहाँ पे कलर देखने को मिलेगा। तो जो भी आपको अच्छा लगे यहाँ पे आप एज लाइट के लिए कलर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। वापस आ जाइए यहाँ से। वापस आने के बाद आपको होम स्क्रीन इंटरफेस का फीचर देखने को मिलेगा। जब आप स्क्रीन को अनलॉक करते हैं तो किस तरह का आपका जो ऐप्स है वो शो हो, वो आप यहाँ पर सेट कर पाओगे। तो यहाँ पे काफी डिफरेंट इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जिनको भी आप लगाना चाहें वो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। वापस आपको फिंगर एनिमेशन का फीचर देखने को मिलेगा, जो कि आप ऑलवेज ऑन पर शो कराते हैं वो आपका ये देखने को मिल जाता है। तो ऑलवेज ऑन पर किस तरह का इफेक्ट्स आपको देखना है वो यहाँ पे एनिमेशन आप बदल सकते हो। एंड यहाँ पे आपका फिंगरप्रिंट एनिमेशन किस तरह का शो होना चाहिए जब आप फिंगरप्रिंट ऐड लगाएं अपने फिंगर से अनलॉक करें तब, तो वो आप यहाँ से बदल पाओगे। तो ये काफी डिफरेंट एनिमेशन आपको देखने को मिल जाएंगे, जिनमें से जो भी अच्छा आपको लगे उसको आप सेट करके अप्लाई कर सकते हैं। तो आपका यही फिंगरप्रिंट एनिमेशन आपको देखने को मिल जाएगा। वापस आने के बाद फेस एनिमेशन को अगर आपको बदलना है तो यहाँ पे वो भी ऑप्शन रहेगा, आप उसको भी यहीं से चेंज कर सकते हो। ये भी आपको डिफरेंट एनिमेशन देखने को मिल जाते हैं। वापस आने के बाद आपको और भी फीचर मिल जाएंगे, जैसे कि आपको चार्जिंग एनिमेशन बदलना हो तो यहाँ पे आप चार्जिंग एनिमेशन को चेंज कर सकते हो। काफी डिफरेंट एनिमेशन देखने को मिल जाते हैं। यूएसबी जब इंसर्ट करते हो तो यहाँ पे आपको अलग-अलग इफेक्ट्स एंटर करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इनको भी आप अप्लाई करके रख सकते हो। स्क्रीन ऑन पर एनिमेशन आपका किस तरह का शो होना चाहिए वो भी आप यहाँ पर लगा पाओगे, जैसे कि स्क्रीन आपके इस साइड से पड़ेगी इसके अलावा आप यहाँ पे इसको सेट कर सकते हैं। अब से आप इस तरह से आप शो करा पाएंगे, तो जिस साइड का आपको ओपन कराना हो वो आप यहाँ पर सेट कर पाएंगे। तो ये आपको डायनेमिक इफेक्ट इस फोन में यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। इस फोन में आपको डुअल ऐप्स का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। किसी भी ऐप्स का डुअल ऐप यूज करना चाहते हो तो फोन की सेटिंग में जाइए। सेटिंग में जाने के बाद आपको मिल जाएगा ऐप्स, इस पर क्लिक कीजिए। फिर आपको मिल जाता है यहाँ पर ऐप क्लोन। ऐप क्लोन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे उन ऐप्स का सपोर्ट देखने को मिलता है जिनको आप इस फोन में डुअल ऐप यूज कर सकते हैं। तो किसी भी ऐप का डुअल करना है तो यहाँ पे आके आप बहुत आसानी से उसको ऑन करा लीजिए और डुअल ऐप यूज कर सकते हैं। जब इस फोन में आप किसी भी ऐप्स का यूज कर रहे होते हो और रीसेंट बटन को प्रेस करने के बाद क्लोज ऑल कर देते हैं तो सभी बैकग्राउंड के ऐप्स आपके क्लोज हो जाते हैं। आप चाहें तो किसी भी बैकग्राउंड ऐप के लिए लॉक करके रख सकते हैं, तो वो आपका क्लोज नहीं होगा। तो इसके लिए इस आइकन पर क्लिक करके लॉक पर क्लिक कर दीजिए, तो आप सभी ऐप्स को क्लोज कर पाएंगे। जो भी आपने लॉक किए वो आपके यहाँ से क्लोज नहीं होंगे। तो इस तरह से बैकग्राउंड के ऐप्स को कभी भी आप लॉक कर सकते हैं किसी भी टाइम। इस फोन में आपको ऐप्स हाइड का भी फीचर देखने को मिल जाता है एंड ऐप लॉक भी कर सकते हो। ये सब सेट करने के लिए फ्रेंड्स आपको फोन की सेटिंग में जाके स्क्रॉल करना रहेगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सिक्योरिटी ऑप्शन, इस पर क्लिक कीजिए। फिर आपको मिल जाएगा प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन, यहाँ क्लिक करना है। यहाँ पे आपको कोई भी प्राइवेसी लॉक सेट कर लेना है। ऐप लॉक यहाँ पे ऐप इंक्रिप्शन पर क्लिक करके कर सकते हो। इसके अलावा अगर ऐप हाइड करना है तो ऐप हाइडिंग पर क्लिक करने के बाद आप कोई भी ऐप्स को हाइड भी कर सकते हो। तो दोनों ही सपोर्टेड आपको इस फोन में देखने को मिल जाएंगे। अगर आप इस फोन में फोटो या वीडियो को हाइड करना चाहते हो तो बाय डिफॉल्ट ये भी फीचर आपको देखने को मिल जाता है। फोटो और वीडियो भी आप हाइड कर सकते हो, जिसके लिए फोन की एल्बम को ओपन कीजिए। यहाँ पर फोन का एल्बम कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। उस फोल्डर को ओपन करा लीजिए जिसमें से फोटो या वीडियो को आपको हाइड करना है। इसके बाद उस फोटो के ऊपर लॉन्ग टाइम प्रेस कीजिए, आप मल्टीपल सेलेक्ट भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एंड इसके अलावा थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद हाइड का एक ऑप्शन देखिएगा, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए तो ये आपका हाइड हो जाएगा। अब जो भी हाइड किया उसको देखने के लिए सेटिंग आइकन पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको हिडन फोटो देखने को मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करके इसको देख सकते हो। अब यहाँ पे आपको जो भी हाइड किया है उसको देखने के लिए कोई भी प्राइवेसी लॉक नहीं शो होता। अगर आप चाहते हो प्राइवेसी लॉक शो हो तो आप इस फीचर को ऑन करके रखिए, तब आपका जो भी प्राइवेसी लॉक है उसको डालना पड़ेगा। आप जब भी फोटो देखेंगे तो आपको प्राइवेसी लॉक डालना पड़ेगा, तब आप इनको एक्सेस कर पाओगे। इस फोन की स्क्रीन को आप डबल टैप करके लॉक कर सकते हो। इस फीचर को ऑन करना चाहते हो तो इसके लिए फोन की सेटिंग में चले जाइए। फोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से स्क्रॉल डाउन कीजिए। शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर आपको क्लिक करना रहेगा। यहाँ पे आपको स्मार्ट मोशन का फीचर देखने को मिल जाता है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ का फीचर, यहाँ क्लिक कीजिए। अब आप डबल टैप करके स्क्रीन को ऑफ करना चाहते हो तो इस फीचर को ऑन कीजिए, डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन करना चाहते हो तो इस फीचर को ऑन कर दीजिए। तो दोनों ही फीचर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। फोन को जैसे ही आप पिकअप करते हैं तभी आपका फोन की जो स्क्रीन है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाए, तो इसके लिए आपको राइज टू वेक वाले फीचर को ऑन कर लेना है। तो आपका क्या फोन क्या होगा, जैसे कि फोन टेबल पर रखा है, इसको जैसे आप पिकअप करेंगे तो फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा विदाउट पावर बटन वगैरह आपको प्रेस करने के। तो यहाँ पे आपको कोई पावर बटन वगैरह प्रेस करना नहीं होगा, सिंपल आपको राइज टू बैक वाला फीचर ऑन करना है, स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा जैसे आप पिकअप करेंगे। इस फोन में आपको क्विक एक्शन फीचर भी देखने को मिलता है, जैसे कि आपका फोन का जो स्क्रीन है वो ऑफ है और इसके लिए आप जब long time volume down button को प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे तो आप देखोगे फोन की फ्लैश लाइट ऑन हो गई है। अगर आप चाहें तो इसे रिप्लेस कर सकते हैं, यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं वॉइस रिकॉर्डर, इसके अलावा कैमरा ऐप्स, तो बहुत कुछ आप सेट कर पाएंगे। इनको सेट करना चाहते हैं तो इसके लिए चले जाइए फोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए, फिर आपको देखने को मिल जाएगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, यहाँ पर क्लिक कीजिए, क्विक एक्शन पर फिर क्लिक कीजिए।
अब यहाँ पे आपको जो भी फीचर देखने को मिल रहे हैं उनको आप एक्सेस कर सकते हैं वॉल्यूम डाउन बटन से। तो जैसे कि आपने रिकॉर्ड ऑडियो क्लिक क्लिक किया, अब वॉल्यूम डाउन बटन को जब प्रेस एंड होल्ड करके आप रखेंगे तो फोन के अंदर जो आपकी वॉइस रिकॉर्ड है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगी। फिर आप किसी की भी वॉइस को बहुत आसानी से रिकॉर्ड कर पाओगे, उस पर पता भी नहीं चलेगा। अगर चाहते हो किसी भी ऐप्स को आप सेट करना तो यहाँ पे ओपन ऐप्स पर क्लिक करके आप वो भी सेट कर सकते हो। ये भी फीचर आपको यहीं पर देखने को मिल जाता है। एक स्टेप यहाँ से वापस आ जाइए, आपको press and hold power button का फीचर देखने को मिलेगा। अब क्या है, जैसे कि आप पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करते हैं तो यहाँ पे आपका गूगल असिस्टेंट ओपन हो जाता है। आप चाहें तो इसे रिप्लेस करके इस फोन में पावर बटन की जगह पावर मेन्यू को सेट कर सकते हैं। जैसे आप प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो जो पावर ऑप्शन है वो आपके सेलेक्ट हो जाएंगे यहाँ पे कुछ इस तरह से। तो इनको आप यहाँ से बदल पाओगे। एक स्टेप और वापस आ जाइए, आपको इजी टच का फीचर देखने को मिल जाएगा। ये काफी अच्छा फीचर है, तो आप पहले इसको यहाँ से ऑन कीजिए। अब यहाँ पे आपको एक वॉल देखने को मिल जाएगी, इस पर क्लिक करने के बाद आप बहुत सारे फीचर को यहाँ से ऐड कर सकते हो, बहुत सारे कंट्रोल को ऐड कर सकते हो, मतलब कंट्रोल करा सकते हो। जैसे कि आपको कैलकुलेटर ओपन कराना हो तो यहाँ क्लिक कर दीजिए, आपका कैलकुलेटर डायरेक्टली यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो में ऑन हो जाएगा। तो आप डायरेक्टली इसको एक्सेस कर सकते हो, फुल स्क्रीन कर सकते हो एंड इसको रिसाइज भी कर सकते हो। तो ये काफी अच्छा फीचर आपको देखने को मिलेगा, पॉपअप पे ही डाल सकते हो। एंड यहाँ पे आप चाहें तो डबल टैप करके इस पर कुछ और फीचर को ऐड करा पाओगे, जैसे कि आपको टैप का फीचर मिलता है तो आपका मेन्यू ओपन हो जाता है। इसके अलावा डबल टैप पर चाहते हो कि आपका कैलकुलेटर ओपन हो जाए तो इस पर आपको डबल टैप करना होगा, देख सकते हो कैलकुलेटर आपके लिए ओपन हो गया है। तो बहुत सारे आपको एक्सेस यहीं पर मिल जाते हैं, double tap, tap and hold, इसके बाद साइड से मिल जाता है, प्रेस एंड होल्ड पर मिल जाता है। अब इसका आप चाहें तो डिजाइन चेंज कर सकते हैं, जिसके लिए आपको पर्सनलाइजेशन स्क्रीन पर क्लिक करना है। अब आपको डिफरेंट जहाँ पे इस, कुछ इस तरह के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हो एक आपको रोबोट देखने को मिल गया है। इसके अलावा आप यहाँ पे कुछ और भी सेट कर सकते हो, डीडी सेट कर सकते हो। ये काफी अच्छे फीचर मिल जाते हैं। जो भी आपने अप्लाई किया वो यहाँ पर आपका सेट हो जाएगा, यही आइकन आपको देखने को मिल जाएगा। इस पर टैप करने के बाद आप बहुत सारे जो कंट्रोल हैं उनको यहाँ पे कंट्रोल करा सकते हैं। तो यहाँ से बहुत सारे कस्टमाइजेशन मिलेंगे इजी टच में जो आप कर पाएंगे। इस फोन में आपको स्मार्ट कॉल का फीचर देखने को मिल जाता है, जैसे ऑन करने पर आप अपनी कॉल को स्मार्ट बना सकते हो। इस फोन की कॉल को स्मार्ट करने के लिए आपको चले जाना है फोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करने पर आपको मिलेगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, यहाँ पर क्लिक कीजिए। फिर आपको स्मार्ट मोशन पर क्लिक करना रहेगा, स्मार्ट कॉलिंग के फीचर पर क्लिक कर लीजिए। अब आपको यहाँ पर कुछ डिफरेंट फीचर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि पहले फीचर रहेगा स्मार्ट कॉल का। जब आप इसको ऑन कर देंगे तो किसी भी नंबर की आप कॉल डिटेल को जान पाएंगे। जैसे आप अपने फोन को अपने फेस की तरफ लेके आएंगे उस नंबर की कॉल डिटेल आपकी शो हो जाएंगी। दूसरा दूसरा ऑप्शन रहेगा आपका स्मार्ट आंसर का। इस फीचर को ऑन करेंगे तो आप अपने फोन की कॉल को विदाउट टच की आंसर करा सकते हैं। रिंग होती हुई फोन को कान की ओर ले जाइए, कॉल आपकी ऑटोमेटिक आंसर हो जाएगी अगर आप स्मार्ट आंसर वाले फीचर को ऑन करेंगे। फिर आपको मिल जाता है यहीं पर स्मार्ट स्विच का फीचर, इसको ऑन कर देंगे तो आपके फोन पे अगर किसी भी नंबर से हैंड फ्री से बात हो रही है और आप अपने फोन को कान की ओर ले जाएंगे तो ऑटोमेटिक कान वाले स्पीकर में आवाज आना शुरू हो जाएगी अगर आप स्मार्ट स्विच को ऑन करके रखेंगे। इसके अलावा स्मार्ट म्यूट का भी फीचर मिल जाता है। अगर आप इस फीचर को ऑन कर देते हैं तो आपके फोन पे कोई भी नंबर से कॉल आ रहा है और आप उस फोन की कॉल को म्यूट करना चाहते हैं तो फोन को किसी भी चीज़ से कवर कर दीजिए या फिर फ्लैट करके रख दीजिए, कॉल वो ऑटोमेटिक म्यूट पर चली जाएगी। इसके अलावा flip to mute incoming call का फीचर भी मिल जाता है। अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो कोई भी कॉल वगैरह आता है फोन पे तो आप अपने फोन को फ्लिप कर देंगे या फिर फ्लिप करके रख देंगे तब भी आपकी कॉल म्यूट हो जाती है। तो ये कुछ डिफरेंट फीचर्स फोन में आपको स्मार्ट कॉल के देखने को मिल जाएंगे जिनको आप अप्लाई करके रख सकते हैं।
एक स्टेप वापस आ जाइए, यहाँ पर आपको मिल जाएगा shake to turn on the flash light का फीचर, इसको ऑन कर लीजिए। अब आपको कभी भी फ्लैश लाइट ऑन करना हो तो लॉक स्क्रीन को आपको पहले इस तरह से ऑन कराना है, फिर फोन को शेक करना है। तो आप देखोगे फोन की जो फ्लैश लाइट है वो ऑन हो जाती है। इस फोन में आपको देखने को मिलते हैं थ्री बटन नेविगेशन, जिसका डायरेक्शन भी चेंज होता है। अगर आप चाहें तो इस तरह से जो मैंने सेट किया है वो भी आप कर पाओगे, या फिर इस फोन में जैसा नेविगेशन यूज करना हो तो आप वो भी कर सकते हो। इसको सेट करने के लिए चले जाइए फोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको मिलेगा सिस्टम, सिस्टम पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आने के बाद आपको मिल जाता है सिस्टम नेविगेशन, यहाँ पर क्लिक करना है। और अगर आपको बैक बटन सेटिंग इस तरह से करना है जो कि मैंने की है तो यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, आपके back button right hand side पर आ जाएंगे। अगर आपको जैसा नेविगेशन का यूज करना हो तो यहाँ जैसा नेविगेशन पर क्लिक कर दीजिए, आपके बैक बटन हाइड हो जाएंगे एंड यहाँ पर जैसा नेविगेशन का आप यूज कर पाओगे। एक लाइन आपको देखने को मिलती है, आप यहाँ क्लिक करके इस लाइन को भी हाइड करा सकते हैं। इस फोन में आपको वन हैंडेड मोड का भी फीचर देखने को मिल जाता है। अगर चाहें तो आप उसको ऑन कर सकते हैं, जिसको ऑन करने के लिए चले जाइए फोन की सेटिंग में और यहाँ से स्क्रॉल कीजिए। स्क्रॉल करने पर शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा वन हैंडेड का फीचर, इसको यहाँ से आके ऑन कर दीजिए। आप कभी भी आपको अपना फोन वन हैंडेड मोड के लिए ऑन करना है तो इस तरह से आपको क्लिक करना रहेगा। तो आप देखोगे फोन आपका वन हैंडेड मोड पर ऑन हो जाता है। अब एक हाथ से बहुत आसानी से आप इसका यूज कर सकते हो। अगर आपको ये साइड की जगह इस साइड इसको मतलब क्लिक कराना है तो यहाँ पर क्लिक करके आपको इस तरह से ये सेलेक्ट कर लेना होगा। तो आप देखो इस साइड भी आ जाता है। आप यहीं पर क्लिक करके इसको आप रिसाइज भी कर सकते हो अगर आपको और भी बड़ा चाहिए तो ये काफी अच्छा फीचर रहेगा, तो आप इसको और रिसाइज कर सकते हो कभी भी रिसाइज करना हो। और फुल स्क्रीन करना है तो यहाँ ब्लैंक एरिया पर क्लिक कर दीजिए, यहाँ पे आपका फिर ये फुल स्क्रीन में आ जाएगा। इस फोन में आपको फ्लैश नोटिफिकेशन का भी फीचर देखने को मिल जाता है। जब आपके फोन पर कोई भी कॉल वगैरह आएगी तो आपकी जो फ्लैश लाइट है वो आपकी ब्लिंक होना शुरू हो जाती है नोटिफिकेशन के लिए, तो उसको ऑन भी करा सकते हैं। इसको ऑन करने के लिए चले जाइए फोन की सेटिंग के अंदर। यहाँ पर आने के बाद स्क्रॉल करेंगे तो आपको शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करना रहेगा। फिर आप देखोगे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है फ्लैश नोटिफिकेशन का फीचर, यहाँ आके इसको ऑन कर दीजिए। अभी आप, अब कोई भी कॉल आएगा आपके फोन पे तो आपकी जो फ्लैश लाइट है वो आपकी यहाँ पे नोटिफिकेशन में ऑन हो जाएगी। तो इस तरह से आप इस फीचर को भी ऑन कर सकते हैं। एक स्टेप वापस आने पर आपको कुछ और भी फीचर यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि face beauty for video call का, इसको ऑन कर दीजिए। अब आपके फोन पे कोई भी वीडियो कॉल होगी तो आपकी जो वीडियो रहेगी वो एकदम ब्यूटी मोड में ऑन हो जाएगी और अच्छी वीडियो आपकी क्वालिटी उधर जाएगी। एंड यहाँ पे कुछ और भी ऐप्स को आप ऐड करा सकते हो जैसे कि व्हाट्सएप के लिए। एंड यहाँ पे आपको कुछ और भी फीचर देखने को मिल जाते हैं जो भी आपकी वीडियो कॉल के लिए सपोर्टेड रहेंगे, यहाँ पे आपको वो देखने को मिल जाएंगे, तो उनको ऑन करके रख लीजिए। एक स्टेप और आपको वापस आ जाना रहेगा। यहाँ पर आपको टेक्स्ट टाइमर का फीचर देखने को मिल जाता है। ये काफी अच्छा फीचर है। यहाँ पर क्या है, आप अपने फोन को शेड्यूल पर सेट कर सकते हैं ऑन ऑफ के लिए। आप चाहते हैं रात में आपका 12 बजे फोन स्विच ऑफ हो जाए और सुबह के 4 बजे ऑन हो जाए, तो यहाँ पे आप टाइमर सेट कर सकते हैं कितने बजे आपका फोन ऑफ होना चाहिए, किस समय आपका फोन ऑन हो जाए होना चाहिए, ये भी सेट कर सकते हैं ऑन ऑफ के लिए। यहाँ ऑन का फीचर टाइमर रहेगा, यहाँ पे ऑफ का रहेगा। तो इसके लिए अब आप टाइम की जगह डेट भी डाल सकते हैं, किस डेट में ये आपका होना चाहिए, किस समय होना चाहिए, ये सब आप सेट कर पाएंगे। इसके अलावा आप और भी शेड्यूल कर सकते हैं, जैसे कि आप चाहते हैं वाइब्रेट आपका फोन किस समय से किस समय तक नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जो आपका फ्लाइट मोड है उस समय आपका फोन किस समय ऑन हो जाए।
इसके अलावा आपको जो काउंटडाउन वाइब्रेट है वो भी आपको किस समय ऑन ऑफ हो जाए वो भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। काफी डिफरेंट फीचर इस फोन में आपको ये मिल जाता है टेक्स्ट टाइमर का, जो कि आप यहाँ पर सेट कर पाओगे। आप इस फोन की स्क्रीन को काफी अच्छे से कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको जो यूआई कलर है आप इसको चेंज करना चाहें या फिर आपको चेंज करते समय इफेक्ट्स ऐड करने हो तो ये सब आप बहुत आसानी से ऐड कर सकते हो। इसको ऐड करने के लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन कर लेना है, आपको देखने को मिल जाएगा होम सेटिंग। होम सेटिंग पर क्लिक करने के बाद होम स्क्रीन स्टाइल को आप चेंज कर सकते हो, जैसे कि आपका एपड्रॉइड ओपन है तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो उसको, या फिर आप स्टैंडर्ड मोड को भी यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। स्टैंडर्ड मोड पर जब आप अप्लाई कर देते हैं तो सभी ऐप्स आपकी होम स्क्रीन पर देखने को मिल जाएंगे। ऐप्स को इस तरह से ओपन कराना होता है तो वो आपका डिसेबल हो जाता है। अगर आप चाहें तो स्क्रीन को चेंज करते समय जो इफेक्ट्स होता है वो भी ऐड करा सकते हो, जिसके लिए होम स्क्रीन सेटिंग पर क्लिक कीजिए, यहाँ पे आपको साइडिंग इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट आपको देखने को मिलेंगे। जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप अप्लाई करके रख सकते हैं। अब पेज को चेंज करते समय कुछ इस तरह का इफेक्ट्स आपको शो हो जाएगा। होम स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच करने के बाद होम सेटिंग पर जब आप जाते हैं तो आपको right corner and size resize करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि ऐप्स का साइज रहता है। यहाँ पर आप इसको रिसाइज कर सकते हैं, कॉर्नर किस साइड का आपको चाहिए, लार्ज चाहिए, स्मॉल चाहिए, ये सेट कर पाएंगे। ये काफी अच्छी बात है जो कि आप यहाँ पर कस्टमाइज कर पाते हैं। अगर आप चाहें तो इसका जो कलर है वो भी आप बदल सकते हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है लॉक लेआउट का फीचर। इस फीचर को ऑन कर देंगे तो जो भी ऐप जहां पर सेट है वहीं पर रहेगा, आप उसको यहाँ से रिमूव नहीं करा सकते, उसको जहां है वहीं रहेगा। तो आप इसको भी आप ऑन करा सकते हो। होम स्क्रीन पर सेटिंग में जाने के बाद आपको कुछ और भी फीचर मिल जाएंगे, जैसे कि आपका गूगल डिस्कवरी ऑन रहता है, आप उसको यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। एंड यहाँ पर जब आप अपने स्क्रीन पर इस तरह से डाउन करते हैं तो आपका क्या सर्च होना चाहिए, नोटिफिकेशन सेंटर या फिर आपका ग्लोबल सर्च होना चाहिए, या फिर आप इसको बंद करना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन आपको यहीं पर मिल जाएंगे। ऐप जो विजेट्स हैं आप वो किस तरह से शो कराना चाहते हैं वो भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आप इसको भी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। वापस आने के बाद आपको कुछ और भी सेटिंग यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि टू फिंगर से पिंच इन करने पर यूआई कलर, यूआई कलर पर क्लिक करने के बाद किस तरह का यूआई में आप कलर देखना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब जैसे कि आपने ये वाला अप्लाई किया, अब यहाँ पे आप देख पाओगे ये कलर चेंज हो गया है। तो जिस कलर में आप यूआई को देखना चाहते हो, यूआई कलर शो कराना चाहते हो, वो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। अब जो भी वॉलपेपर आपने स्क्रीन पर सेट किया है उसमें से किसी वॉलपेपर के हिसाब से वॉलपेपर जो यूआई कलर है उसको चेंज करना हो तो यहाँ पे आप वो सेट कर सकते हो। ये भी आपको डिफरेंट फीचर ही देखने को मिल जाते हैं, तो जिनमें से जो भी आपको अच्छा लगे यूआई कलर वो आप अप्लाई कर सकते हैं। काफी अच्छी बात है जो कि आपको कस्टमाइजेशन फॉर्म में देखने को मिल रहा है यूआई की तरफ से, जो कि आप कर पाओगे। वॉलपेपर वगैरह चेंज करना हो तो यहीं पे टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, वॉलपेपर जाइए, वॉलपेपर आप बदल सकते हो। एंड अगर किसी भी स्क्रीन पर विजेट्स को ऐड करना हो किसी भी ऐप्स का तो टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद विजेट्स पर क्लिक कीजिए। अब आपको अलग-अलग विजेट्स देखने को मिल जाएंगे। अब जैसे कि आपको गूगल क्रोम का विजेट्स ऐड करना हो या फिर किसी भी ऐप्स का हो सकता है, व्हाट्सएप का करना हो, जीमेल, कुछ भी आप विजेट्स को ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पे सभी ऐप्सों के विजेट्स आपको अवेलेबल हो जाते हैं। इनको आप अप्लाई करके रख सकते हैं स्क्रीन पर। इस फोन में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी इस फीचर फोन में देखने को मिल जाएगा। तो इसको अप्लाई करने के लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद आपको मिलेगा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर, इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पर क्लिक कीजिए और इसको ऑन कर दीजिए।
यहाँ पे ऐड स्टाइल का एओडी स्टाइल का एक फीचर देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब आप अलग-अलग यहाँ पर स्क्रीन पर कुछ जो डिजाइन है उनको देख पाओगे, स्टाइल को देख पाओगे, जिनको आप बहुत आसानी से कस्टमाइज कर सकते हो। जैसे कि आपने ये अप्लाई किया तो आप किस तरह से इसको देखना चाहते हो वो आप देख सकते हो। आपको अलग-अलग फीचर मिल जाएंगे, इनको आप अप्लाई कर सकते हैं। नीचे का आपको देखने को मिलेगा पर जैसे स्टिकर जिनको आप अप्लाई कर सकते हैं। डिजिटल क्लॉक देखने को मिल जाती है, जो भी आप स्क्रीन पर लगाना चाहें उसको लगा सकते हैं। एंड एनालॉग क्लॉक भी आपको देखने को मिल जाएंगी। अगर कुछ लिख कर स्क्रीन पर शो कराना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आप अलग-अलग तरह का कुछ भी टाइमर वगैरह टेक्स्ट डाल सकते हैं, उसका कलर चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे कस्टमाइजेशन ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के लिए आपको मिल जाते हैं, जो कि आपको यहीं पर आके सब सेट करने रहेंगे। तो इनको आप अप्लाई कर सकते हो। लॉक स्क्रीन के लिए कुछ भी इस तरह से आप दिखा सकते हो, टाइमर वगैरह सेट करना वो भी लगा सकते हो। तो जितना कस्टमाइजेशन है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का वो यहीं पर आपको मिल जाएगा। ऑन कराना है तो इसको डायरेक्टली ऑन कर सकते हैं। इसको आप टाइमर वगैरह भी रखना चाहें तो वो भी आप रख पाएंगे। कोई और भी आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे आपको वही फीचर दिया गया है, आप और भी डाउनलोड कर सकते हो। एक स्टेप यहाँ से वापस आ जाइए, आपको लॉक स्क्रीन सेटिंग देखने को मिल जाएगी। लॉक स्क्रीन स्टाइल पर क्लिक करके आपको अलग-अलग स्टाइल डाउनलोड करना का फीचर मिल जाता है। आप इस फोन में अलग स्टाइल को भी डाउनलोड कर सकते हो। आपको जो फोन का थीम स्टोर है वहां से जाके डाउनलोड करने रहेंगे। एंड यहाँ पे आप लॉक स्क्रीन पर कोई मैसेज वगैरह डालना चाहें तो आपको X text on lock screen पर क्लिक करना है। आप यहाँ पे कुछ भी मैसेज डाल सकते हैं जो कि आपकी लॉक स्क्रीन पर शो हो जाएगा। तो यहाँ से आपको इस तरह से सेव कर देना है। सेव करने पर आप लॉक स्क्रीन को करेंगे तो ये आपको यहाँ पर शो हो जाता है। तो कोई भी आपको टेक्स्ट डालना हो, नंबर डालना हो या फिर आप कुछ भी मैसेज डालना चाहते हैं वो बदल सकते हैं। लेफ्ट एंड राइट में आपको जो शॉर्टकट देखने को मिलते हैं आप उनको रिप्लेस कर सकते हैं। लेफ्ट शॉर्टकट पर क्लिक करके आप उसको यहाँ से बदल सक पाएंगे एंड यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप उसको चेंज कर पाएंगे। अब आप देखो कि लेफ्ट हैंड साइड पर मैंने कैमरा कर दिया है एंड यहाँ पर मैंने अपने वॉल को सेट कर दिया है। तो यहाँ पे आप इस तरह से इसको भी अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ यूजफुल फीचर्स फोन के जिनके बारे में आज की वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। आशा करता हूँ फ्रेंड्स ये वाला वीडियो आपको काफी अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा और वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.